नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में Collective Nouns की एक्सरसाइज ली है जिसमें आपको थर्टी Collective Nouns मिलेंगे। आपको इसको नोट डाउन कर लेना है कॉपी में। आप बार बार इसको रिवीजन करते रहिए क्योंकि यहाँ से आपको एक नंबर का प्रश्न जरूर बनता है। कोई भी अगर आप एग्जाम देते हैं तो आपको यहाँ से एक नंबर का जरूर प्रश्न बन जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो है आ ब्लैंक ऑफ पीपल, तो मतलब जो लोगों की भीड़ होती है उसको हम क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं आ क्राउड ऑफ पीपल। तो आप इसको याद रखें, जो पीपल के लिए यूज करते हैं क्राउड, तो आ क्राउड ऑफ पीपल मतलब लोगों की भीड़। अगला जो क्वेश्चन है question number two, a blank of cattle. A blank of cattle मतलब पशुओं का झुंड। तो पशुओं के झुंड को हम क्या कहते हैं, तो पशुओं के झुंड को कहते हैं हम herd. A herd of cattle तो मतलब पशुओं का झुंड। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number three, a blank of students. तो स्टूडेंट जो छात्रों का समूह होता है तो उसको क्या कहते हैं हम, तो उसको हम कहते हैं group, a group of students. तो ये भी आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number four, a blank of stars. तो स्टार्स के लिए हम क्या यूज करते हैं, तो ये करते हैं क्लस्टर। क्लस्टर भी यूज करते हैं, गैलेक्सी भी यूज करते हैं। तो गैलेक्सी और क्लस्टर दोनों यूज कर सकते हैं स्टार्स के लिए। तो इसका हो जाएगा तारों का झुंड, आ क्लस्टर ऑफ स्टार्स। तो आप इसको भी याद रखें। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। अगला जो क्वेश्चन है question number five, a blank of robbers, मतलब जो डाकुओं का समूह होता है तो उसको हम कहते हैं gang, a gang of robbers. तो आप इसको नोट डाउन अपनी कॉपी में कर लें जिससे कि आप बार बार रिवीजन कर सकें, ठीक है। और वीडियो भी आप देख सकते हैं बार बार, लेकिन आप कॉपी पे अगर लिख लेंगे तो आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। तो आ गैंग ऑफ रॉबर्स मतलब कि डाकुओं का समूह या झुंड। अगला जो क्वेश्चन है question number six, a blank of players, मतलब जो खिलाड़ियों का दल होता है तो उसको हम कहते हैं team, a team of players. अगला जो क्वेश्चन है question number seven, a blank of ants, मतलब जो चींटियों का झुंड होता है तो उसको क्या कहते हैं हम, स्वाम। तो इसका जो है बी ऑप्शन क्या करेक्ट हो जाएगा, आ स्वाम ऑफ एंट्स। अगला जो क्वेश्चन है question number eight, a blank of cattle. तो अभी मैंने बताया था, तो जो कैटल है, कैटल के लिए हम यूज करते हैं हर्ड, और इसके लिए ड्रब भी यूज कर सकते हैं। ड्रब और कैटल दोनों यूज कर सकते हैं, तो दोनों को आप लोग लिख लीजिए। A drove of cattle, a herd of cattle, मतलब जो पशुओं का झुंड या पशुओं का समुदाय, दोनों को आप याद रख सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है question number nine, a blank of trees, मतलब जो वृक्षों का समूह होता है तो उसको क्या कहते हैं हम, क्लम्प। तो उसको हम कहते हैं आ क्लम्प ऑफ ट्रीज, मतलब कि वृक्षों का समूह। अगला जो क्वेश्चन है question number ten, a blank of events, मतलब कि जो घटनाओं का क्रम होता है तो उसको कहते हैं series, a series of events, मतलब कि जो घटनाओं का क्रम होता है तो उसको हम कहते हैं सीरीज।
अगला जो क्वेश्चन है question number 11, a blank of clothes. तो जो क्लॉथ्स ये दिया है इसमें, तो ये थान वाला दिया है जिसमें थान से कपड़ा लिया जाता है। तो दो तरह का कपड़ा होता है, एक होता है C L O T H E S, तो जो ई एस वाला होता है लास्ट में जो ई एस लगा होता है ये होता है रेडीमेड, जो मतलब सिला सिलाया होता है कपड़ा। और जो C L O T H S होता है ये थान वाला जो सिला हुआ नहीं होता है, केवल ये प्लेन कपड़ा होता है जिसको हम लोग सिलवाने के लिए लेते हैं, खरीदते हैं, फिर उसको हम सिलवाते हैं टेलर के द्वारा, तो ये वाला होता है। और जो सिला सिलाया होता है तो ये होता है रेडीमेड। तो दोनों को आप स्पेलिंग से याद रखें। जो एस आता है लास्ट में जिसके, ये होता है थान वाला कपड़ा, और C L O T H E S वाला होता है तो ये सिला सिलाया कपड़ा होता है जो रेडीमेड होता है। तो आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं। तो इसको हम क्या कहते हैं, अ ब्लैंक ऑफ क्लॉथ्स, तो मतलब जो थान वाला कपड़ा होता है तो इसको हम क्या कहते हैं, तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ये बंडल हो जाएगा, अ बंडल ऑफ क्लॉथ्स। तो आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है, अ ब्लैंक ऑफ बर्ड्स। तो इसमें जो चिड़ियों को मतलब जो जो चिड़ियों के उसको कहते हैं झुंड को, उसको क्या कहते हैं, तो ये कहते हैं फ्लॉक। तो फ्लॉक जो है ऑप्शन जो डी में दिया है, अ फ्लॉक ऑफ बर्ड्स। अगला जो है question number thirteen, a blank of dancers. तो डांसर्स के उसको क्या कहते हैं, तो आप लोग पहले सोच लीजिए, तो इसको कहते हैं troupe, T R O U P E. तो दोनों स्पेलिंग आप याद रखें, T R O U P E, इसको कहते हैं ट्रूप ऑफ डांसर्स। और ये जो ट्रूप है ये हम करते हैं यूज किसके लिए, ये करते हैं सोल्जर्स के लिए। अगला जो क्वेश्चन है question number fourteen, a blank of जजेस। तो आपको ये पता होगा अ ज्यूरी ऑफ जजेस, तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number fifteen, a blank of children. तो चिल्ड्रन के लिए हम क्या यूज करते हैं, तो ये हो जाएगा ट्रूप, जो T R double O P है तो ये होता है ट्रूप, ट्रूप ऑफ चिल्ड्रन, तो इसको भी आप याद रखें। और जो डांसर है, डांसर्स के लिए हम ये यूज करते हैं, दोनों स्पेलिंग आप याद रखें। डांसर्स के लिए हम ट्रूप यूज करते हैं T R O U P E, और ये जो चिल्ड्रन के लिए और सोल्जर्स के लिए यूज करते हैं तो ये करते हैं T R double O P. तो दोनों स्पेलिंग आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number sixteen, a blank of mountains. तो माउंटेन्स के मतलब जो कि उसके झुंड को कहते हैं, पर्वतों की जो श्रेणी होती है उसको हम क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं हम चेन ऑफ माउंटेन। तो आ चेन ऑफ माउंटेन मतलब पर्वतों की श्रेणी। अगला जो क्वेश्चन है question number seventeen, a blank of rooms. तो मतलब जो रूम का एक सेट होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, तो जो कमरों का सेट होता है तो उसको हम कहते हैं स्यूट। तो इसका जो है ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eighteen, a blank of books. तो मतलब जो किताबों के झुंड को, मतलब किताबों के गट्ठर को हम क्या कहते हैं, तो पुस्तकों के गट्ठर को हम कहते हैं पाइल। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। मतलब बुक्स का जो गट्ठर होता है, किताबों का ये गट्ठर होता है, तो उसको कहते हैं पाइल्स। तो आप ये याद रखें, अ पाइल ऑफ बुक्स। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, और आप लोग स्कोर जरूर बताएं कि आप लोगों ने कितना स्कोर किया है थर्टी में से। तो आप ब्लैंक ऑफ म्यूजिशियन, तो म्यूजिशियन के उसको क्या कहते हैं, तो ये कहते हैं आ बैंड ऑफ म्यूजिशियन। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा, आ बैंड ऑफ म्यूजिशियन। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, एन ब्लैंक ऑफ सोल्जर्स, तो एन ब्लैंक ऑफ सोल्जर्स मतलब इसको कहते हैं army, an army of soldiers. अगर हम इसकी जगह हम एन की जगह ए लिख देते हैं तो यहाँ पे हो जाएगा आ ट्रूप ऑफ सोल्जर्स, तो इसको भी हम यूज कर सकते हैं आ ट्रूप ऑफ सोल्जर्स। तो दोनों आप याद रखें, आ ट्रूप ऑफ सोल्जर्स। अगर हम आर्मी यूज करना है तो शुरू में हमें लगाना है एन, तो ये भी आप याद रखें। तो अभी आपको हम पिछली वीडियो में आपको बता चुके हैं आर्टिकल वाला, अगर छोटे आ से लेके बड़े अंग के बीच में किसी नाउन की साउंड आए तो इसमें जो आर्मी है, तो आर्मी की जो साउंड है ये आ रही है, ठीक है, आर्मी की जो साउंड है ये है, पहला अक्षर है आ, तो आ जो है छोटे आ से लेके बड़े अंग के बीच में आएगा, तो इसलिए इससे पहले आर्टिकल जो आएगा एन आएगा। अगर यही जो साउंड है ये का से लेके गा ज्ञानी के बीच में अगर आती तो इससे पहले हम आर्टिकल लगाते ए, क्योंकि यहाँ पे ट्रूप का जो है, जो ट्रूप है, जो ट्रूप का साउंड आ रहा है ये टा से आ रहा है, तो इसलिए इससे पहले हम आर्टिकल लगाएंगे ए, और आर्मी से पहले हम आर्टिकल लगाएंगे एन, जो लगाया है तो यहाँ पे आ जाएगा आर्मी। और ट्रूप भी हम यूज कर सकते हैं, तो आप दोनों याद रखें, अ ट्रूप ऑफ सोल्जर्स भी हो सकता है और एन आर्मी ऑफ सोल्जर्स भी हो सकता है, तो दोनों आप याद रखें। पेपर में कोई एक आएगा तो आप चिंता मत करें एकदम। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, a blank of directors, तो डायरेक्टर्स के लिए यूज करते हैं आ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, तो आप इसको याद रखें। तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा जो निर्देशकों की मंडली होती है उसको कहते हैं अ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, इसमें दिया है अ ब्लैंक ऑफ ग्रेन्स, तो ग्रेन्स मतलब होता है अनाज, तो अनाज का जो गट्ठर होता है उसको हम कहते हैं सेफ, तो सेफ किस ऑप्शन में दिया तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 23, a blank of sand, मतलब कि बालू का जो ढेर होता है उसको कहते हैं हम हीप, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 24, a blank of keys, तो मतलब जी चाबियों का जो गुच्छा होता है उसको हम कहते हैं बंच, तो आ बंच ऑफ कीज़, तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 25 है, अ ब्लैंक ऑफ स्टार्स, तो स्टार्स के लिए यूज करते हैं हम गैलेक्सी भी और क्लस्टर दोनों भी यूज करते हैं, दोनों का आप याद रखना, अ गैलेक्सी ऑफ स्टार्स और अ क्लस्टर ऑफ स्टार्स मतलब कि तारों का झुंड। अगला जो क्वेश्चन है question number 26, a blank of ships, मतलब कि जो जहाज़ों का बेड़ा होता है उसको हम कहते हैं फ्लीट, तो आप फ्लीट ऑफ शिप्स, तो आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number 27, a blank of fish, तो फिश के लिए हम करते हैं यूज शोल, तो shoal of fish, a shoal of fish, तो इसको आप याद रखें, मछलियों का जो समूह होता है उसको हम कहते हैं शोल। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 28 है, अ ब्लैंक ऑफ फ्लावर्स, तो फ्लावर्स के जो फूलों का गुच्छा होता है तो उसको हम कहते हैं bucket, a bucket of flowers, तो आप इसको याद रखें। और इसको देख लीजिए आप स्पेलिंग, ये बकेट लिखा है तो आप और कुछ मत पढ़िए इसको, ये बकेट है तो स्पेलिंग आप लोग देख लीजिए। अगला जो क्वेश्चन है question number 29, a blank of singers, मतलब कि जो गायकों की मंडली होती है तो उसको कहते हैं choir, a choir of सिंगर्स। अगला जो क्वेश्चन है question number thirty, a blank of swine. तो स्वाइन मतलब होता है सुअर, तो सुअरों के झुंड को हम क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं हम herd, a herd of swine. तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, और इसका जो पार्ट टू है आपको जल्द ही मिल जाएगा, तो आप एकदम चिंता मत करिए, आपको एक दो दिन में पार्ट टू मिल जाएगा इसका। और अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। अगर चैनल पर पहले विजिट किए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।